Good morning all of you. Online class में आप सभी का स्वागत है। आज हम देखेंगे, इससे पहले जो लेक्चर हमने लिया था, उस लेक्चर के हमने समानार्थी और विलोम शब्द किए थे। तो जितने भी मैंने समानार्थी आपको दिए थे, जितने भी विलोम शब्द दिए थे, आपको सब कुछ याद कर लेना है। और आज हम देखेंगे मुहावरे। ये आपके जो भी एग्ज़ाम में जो ग्रामर आता है, वही ग्रामर को हम सीखते हुए जाएँगे। तो सब, अब हम देखेंगे मुहावरे। मुहावरे किसे कहते हैं? तो भाषा को प्रभावशाली बनाने के लिए मुहावरों का प्रयोग किया जाता है। मुहावरे कैसे होते हैं कि जैसे हम सामान्य की जो बोलचाल की भाषा बोलते हैं, वह भाषा नहीं होती। कुछ विशेष शब्द होते हैं, कुछ विशेष अर्थ होता है और कुछ विशेष रूप से जो प्रकट किया जाता है उसे हम मुहावरे कहते हैं। मुहावरा भाषा को स्पष्ट एवं प्रभावशाली बनाने के लिए मुहावरों का प्रयोग किया जाता है। जो बात सीधे शब्दों से कही जाने पर कहने वाले का भाव पूरा पूरा प्रकट नहीं करती, वह क्या करती है? विशेष शब्द में भावों को प्रकट करते हैं। मुहावरे एक वाक्यांश है जो साधारण अर्थ का बोध न कराकर किसी विशेष अर्थ का बोध कराते हैं। सामान्य अर्थ का, जैसे हम लोग जो बोलचाल की भाषा बोलते हैं वो सामान्य भाषा है, लेकिन यह सामान्य का बोध न कराकर किसी विशेष का, विशेष मतलब अच्छी भाषा का प्रयोग। जिस प्रकार से हम व्यक्ति और महाव्यक्ति में अंतर होता है, उसी प्रकार से सामान्य बोलचाल की भाषा और मुहावरे में अंतर होता है। तो मुहावरे किसी विशेष शब्द का प्रयोग करके भाषा को और प्रभावशाली और स्पष्ट और अच्छा और आकर्षित बनाती है, जिसे हम मुहावरे कहते हैं। मुहावरे का साधारण या शाब्दिक अर्थ नहीं लिया जा सकता, अपितु किसी विशेष अर्थ की अभिव्यक्ति होती है। यहाँ पहले हम देखेंगे कि मुहावरा कैसा होता है। तो पहले क में दिया है ईंट से ईंट बजाना, ये मुहावरा है। लेकिन शाब्दिक अर्थ का मतलब, इसका मतलब क्या होता है? शाब्दिक अर्थ मतलब जो हम सामान्य भाषा की जो बातें करते हैं, शब्द इसके क्या होते हैं कि ईंट को दूसरी ईंट से बजाना।
ईंट को दूसरी ईंट से बजाना। अब इन दोनों का विशेष अर्थ क्या होगा? मतलब इसका अर्थ, मुहावरे का अर्थ क्या होगा? ईंट से ईंट बजाना तो इसका अर्थ हमको उसी की तरह विशेष अर्थ में प्रकट करना तो क्या होगा? किसी को ध्वस्त करना, ध्वस्त मतलब किसी का नाश करना, किसी को मिटा देना। समझ में आया ना? दूसरा भी इसी प्रकार से घोड़े बेचकर सोना, अर्थात खूब आराम से सोना, घोड़े बेचकर सो जाना, एकदम बेफिक्र होकर सो जाना। तो इसका बे, इसका विशेष अर्थ क्या होगा? बेफिक्र होकर सोना। मुहावरा क्या है? चूड़ियाँ पहनना। शाब्दिक अर्थ क्या है? चूड़ियों को पहनना। और उसका विशेष अर्थ क्या है? कायर बनना। चूड़ियाँ बनकर, चूड़ियाँ पहनकर बैठ जाना तो क्या बोलेंगे? कायर बनकर बैठ जाना, उसका विशेष अर्थ है। यह है मुहावरे का अर्थ। अब देखेंगे कि मुहावरों की दो विशेषताओं पर ध्यान देना कि इनकी दो विशेषता क्या क्या है। तो पहली इसमें विशेषता है कि मुहावरों का प्रयोग स्वतंत्र रूप से नहीं किया जा सकता, इसकी कोई स्वतंत्रता होती नहीं है। ये कैसे प्रयोग किए जाते हैं कि हम कोई वाक्य कह रहे हैं, जैसे कोई मेरा दोस्त आया और मैंने उससे कहा, अरे यार तुम तो बहुत दिनों के बाद दिखाई दिए, तुम तो ईद का चाँद हो गए हो। तो क्या मेरे वाक्य के अंदर ये मुहावरों का प्रयोग हुआ है? खाली हम मुहावरों का प्रयोग स्वतंत्र रूप से नहीं कर सकते। अभी कुछ बात ना हो, कुछ चीज़ ना हो तो हम खाली बोल दें कि ईंट से ईंट बजाना, या हमने कह दिया आँख बिछाना, तो किसको कह रहे हैं? कोई मतलब इसका अर्थ, उसका अर्थ होता नहीं है। ये वाक्य के अंदर ही प्रयोग में लिए जाते हैं या वाक्य के बीच में ही इसका प्रयोग किया जाता है। मुहावरों का प्रयोग स्वतंत्र रूप से नहीं किया जाता, बल्कि यह वाक्य के, यह वाक्य के बीच में प्रयोग किए जाते हैं। इस प्रकार यह वाक्य का अंग बन जाता है। वाक्य का अंग का मतलब होता है कि वाक्य का हिस्सा बन जाता है, ये अलग से नहीं होता, ये वाक्य का हिस्सा ही बन जाता है। दूसरी बात इसके अंदर कि मुहावरे के मूल रूप में कभी परिवर्तन नहीं आता। जो उसका मूल शब्द होता है उसके अंदर कभी अर्थ में परिवर्तन नहीं आता। जैसे हमने देखा अक्ल चरने जाना, अक्ल चरने जाना, तो अक्ल के स्थान पर आप कोई दूसरा शब्द नहीं लिख सकते। अक्ल मतलब बुद्धि भी होता है, पर हम ऐसा कह दें कि अक्ल चरने जाना तो अक्ल के स्थान पर बुद्धि चरने जाना, तो यह प्रयोग गलत हो जाएगा, ये शब्द अशुद्ध हो जाएगा।
तो हम इसका जो मेन जो शब्द होता है मुहावरे का, उस शब्द के अंदर कभी परिवर्तन होता नहीं है, वह वैसा कि वैसा ही प्रयोग में लिया जाता है। इसीलिए न तो ये मुहावरे स्वतंत्र होते हैं, मुहावरों का हमेशा प्रयोग वाक्य के बीच में होता है और इनका जो मूल शब्द होता है उसमें भी कभी परिवर्तन नहीं होता। अगर किसी ने भूल से परिवर्तन कर भी दिया तो ये शब्द अशुद्ध माने जाते हैं। अब हम आपको मुहावरों की तरफ ले चलते हैं कि अब हमने यहाँ पर चुन चुन के जो आपके एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा ये सब ये मुहावरे पूछे गए हैं, वे ही मुहावरे मैंने आपसे यहाँ पर हम डिस्कशन करेंगे, वो मुहावरों को हम याद करेंगे, पढ़ लेंगे। चलिए अब हम मुहावरों की तरफ चलते हैं। पहले हम देखेंगे मुहावरों के अर्थ और उसके प्रयोग, दोनों ही हम साथ साथ में देखते चलेंगे और फिर लास्ट में जब हम ये इतने सारे मुहावरे कर लेंगे उसके बाद मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगी, ठीक है। चलिए पहले मुहावरा हम देखते हैं, अक्ल पर पत्थर पड़ना का अर्थ होता है बुद्धि का प्रयोग न करना। अक्ल पर पत्थर पड़ना, बुद्धि का प्रयोग न करना, ये इसका अर्थ है। अब इसका प्रयोग होगा, जब मनुष्य पर कोई भारी विपत्ति आ जाती है तो उसकी अक्ल पर पत्थर पड़ जाते हैं। दूसरा देखेंगे, अगर मगर करना, अर्थात टाल मटोल करना या फिर बात को घुमाना। कई लोग पुस्तक उधार ले जाते हैं परंतु जब वापस मांगो तो वे अगर मगर करने लगते हैं। थर्ड, अपना उल्लू सीधा करना, स्वार्थ निकालना, स्वार्थ निकालना, खुद की गरज पूरी करना। चुनाव में जीत जाने के बाद अनेक नेता अपना उल्लू सीधा करने में लग गए हैं। फोर्थ देखेंगे, अपनी खिचड़ी अलग पकाना, मिलकर ना चलना, अलग रहना। संसद में छोटे दलों के नेता अपनी खिचड़ी अलग पकाते हैं। अपने मुंह मियाँ मिट्ठू होना, अपनी खुद प्रशंसा करना, अपनी बड़ाई करना। आस्था चैनल पर आने वाले कई उपदेशक अपने मियाँ मिट्ठू बनते हैं। अपने पैर पर आप कुल्हाड़ी मारना, यानी अपना नुकसान करना या अपना स्वयं नुकसान करना। समय से पहले सेवानिवृत्ति का आवेदन देकर कृष्णा के पिताजी ने अपने पैर पर आप कुल्हाड़ी मार ली। आगे, अंग अंग ढीला होना।
बेहद थक जाना, बेहद परेशान हो जाना। विवाह का प्रबंध करते करते सुरेश तथा उसके पिता का अंग अंग ढीला हो गया। एट नंबर, अंगारे उगलना, क्रोध में कठोर बोल बोलना, अत्यधिक गुस्से में खराब वचन बोलना। नगर निगम द्वारा अवैध कब्जे हटाए जाने पर क्रांति दल के नेता ने अंगारे उगलना शुरू कर दिया। नाइन नंबर, आँखों में खटकना, तो उसका अर्थ होता है बुरा लगना। लेकिन जब आप देखो, आपको एक बात और बता दूँ कि जब ये शब्द जो दिया है, मुहावरा दिया है, जैसे आँखों में खटकना या कोई दूसरा मुहावरा ले लो, अंग अंग ढीला होना या अंगारे उगलना, तो जो मुहावरा है उसी का जो आप वाक्य में प्रयोग करते हो तो वही लास्ट वाला शब्द आपके मुहावरों का ही आना चाहिए, दूसरा शब्द आना नहीं चाहिए, नहीं तो आपका वाक्य गलत हो जाएगा। तो मुहावरे का जो मुहावरा जो होता है वही आपके वाक्य के प्रयोग में अंत में आना चाहिए। जैसे आँखों में खटकना, तो उसका अर्थ तो होता है बुरा लगना, लेकिन इसका वाक्य में प्रयोग क्या हुआ? शरारती बच्चा प्रत्येक अध्यापक की आँखों में खटकता है, बराबर। शरारती बच्चा प्रत्येक अध्यापक की आँखों में खटकता है, आँखों में खटकता आ गया मुहावरे वाला वर्ड, ऐसा ही आपका भी होना चाहिए। नेक्स्ट देखेंगे, आँखें चुराना, उपेक्षा करना। विपत्ति के दिनों में तो अच्छे से अच्छा मित्र भी आँखें चुराने लगता है। आँखें बिछाना, बहुत सम्मान करना या राह देखना। स्वामी जी के आगमन पर पूरे नगरवासियों ने अपनी आँखें बिछा दी। अंगूठा दिखाना, साफ मुकर जाना, साफ इनकार कर देना। जब मैंने कृपाशंकर से एक सप्ताह के लिए गणित की कॉपी मांगी तो उसने अंगूठा दिखा दिया। अंग लगाना, स्वीकार करना या गले लगाना। क्षमा मांगते ही दीपू की माता ने उसे अंग लगा लिया। अंग अंग मुस्काना, बहुत प्रसन्न होना, बहुत खुश होना। सायरा के प्रति प्रथम आने की सूचना पाकर ही उसके माता पिता का अंग अंग मुस्कुराने लगा। अक्ल का अंधा, मूर्ख होना, बेवकूफ़ होना। कालीचरण ने कबाड़ सा स्कूटर आठ हज़ार में खरीद लिया, मानो वह अक्ल का अंधा हो। अंधेरे घर का दीपक या अंधेरे घर का उजाला, इकलौता पुत्र या इकलौता बारिश। उग्रवाद में आतंकवादियों ने देवेश के पुत्र को मारकर उसके अंधेरे घर का दीपक उजाला ही छीन लिया। ये आपके 2000 में आपके एग्ज़ाम में पूछा गया था।
आगे, अंधे की लाठी एकमात्र सहारा, एकमात्र सहारा। सेवानिवृत्ति के बाद कर्मचारी को मिलने वाली पेंशन ही अंधे की लाठी होती है। अंधे को दीपक दिखाना या राह दिखाना या निष्फल प्रयास करना। योगेश को कुछ समझाने का प्रयास करना तो अंधे को दीपक दिखाना है। अंधे के आगे नाचना, अयोग्य व्यक्ति के सामने कला का प्रदर्शन करना। जो देख नहीं सकता उसके सामने अगर आप नाचना गाना करते हो तो क्या कहला जाएगा कि अयोग्य, उसके लायक नहीं, अयोग्य व्यक्ति के सामने कला का प्रदर्शन करना। तो वाक्य है, नंदू को इंटरनेट की क्या बातें बातें क्या समझाएँगे, उस निरक्षर को कुछ बताना तो अंधे के आगे नाचना है। आंचल पसारना, भीख मांगना। बीमार बच्चे को बचाने के लिए दीपेश ने प्रत्येक डॉक्टर के आगे आंचल पसारा। आकाश पाताल का अंतर, बहुत ज़्यादा अंतर या बहुत अंतर। रमा तथा लक्ष्मी है तो दोनों सगी बहनें, परंतु उनमें आकाश पाताल का अंतर है। आकाश पाताल एक करना, बहुत प्रयत्न करना, बहुत कोशिश करना, बहुत मेहनत करना। खोए बच्चे को ढूँढने के लिए पूरे राज्य की पुलिस ने आकाश पाताल एक कर दिया। आकाश पर थूकना, किसी बड़े पर दोष लगाना। महात्मा चंद्रसेन के विषय में बुरी बातें करना आकाश पर थूकना है। आकाश से बातें करना, बहुत ऊँचा होना, गगनचुंबी होना। कुतुब मीनार देखकर ऐसा लगता है मानो आकाश से बातें कर रहा हो। आगे, आसमान पर चढ़ना, बहुत घमंड करना, बहुत गर्व करना। नौकरी मिलने के बाद तो हरकिरत जैसे आसमान पर चढ़ गया है। आसमान सिर पर उठाना, बहुत शोर करना, बहुत आवाज़ करना। अध्यापक के कक्षा से बाहर जाते ही बच्चों ने आसमान सिर पर उठा लिया। आसमान टूटना, मुसीबत पड़ना या मुसीबत आना। श्रीनगर से पलायन करने के बाद हरिशंकर पांड्या पर आसमान ही टूट पड़ा। आड़े हाथों लेना, खरी खोटी सुनाना या उल्टी सीधी बातें करना। उद्धव का निर्गुण संदेश सुनते ही गोपियों ने उसे आड़े हाथों लिया। आँसू पोंछना, सांत्वना देना, शांत करना।
माता पिता की दुर्घटना में मृत्यु के बाद मीनू के आँसू पोंछने वाला कोई नहीं रहा। आपे से बाहर होना, क्रोध में होश खोना, अत्यधिक क्रोधित होना। अपनी बहन के साथ अभद्रता की बात सुनते ही रावण आपे से बाहर हो गया। आँखों में धूल झोंकना, धोखा देना। चोर पुलिस की आँखों में धूल झोंककर भाग गया। आँखों में खटकना, बुरा लगना। बुरी बातों के कारण दुष्ट जीवन सिंह पूरे मोहल्ले की आँखों में खटकता है। आँखें खुलना, होश आना। परीक्षा में बहुत अंक, कम अंक आने के बाद ही विपाशा की आँखें खुली। ये 2000 में पूछा गया था आपकी बोर्ड की एग्ज़ाम में। आँखें दिखाना, डराना या धमकाना। कक्षा में धनपतियों के बच्चे गरीब बच्चों को बात बात पर आँखें दिखाते हैं। आँखें उठाकर देखना, बुरी नज़र से देखना। भारतीय सीमा रक्षकों के होते हुए किसी शत्रु का साहस नहीं होता कि वह हमारे देश की ओर आँखें उठाकर देखें। आँखों पर पर्दा पड़ना, विवेक न रहना। रावण के हितैषी उसे सीता लौटाने का परामर्श देते रहे, परंतु उसकी आँखों पर पर्दा पड़ गया। ये भी आपका 2000 में भी पूछा गया था और 2013 में भी बोर्ड की एग्ज़ाम में पूछा गया था। आँखों से गिर जाना, इज्जत कम हो जाना या नीचे गिर जाना। कई मैचों में शून्य पर आउट हो जाने के कारण मोहम्मद कैफ खेल प्रेमिकाओं की आँखों से गिर गए। आँखें तरसना, देखने की तीव्र इच्छा होना। श्री राम के दर्शनों के लिए पूरे अयोध्या वासियों की आँखें तरस रहीं। आँखों का तारा, बहुत प्यारा, बहुत प्यारा होना या बहुत स्नेही होना। योग्य बच्चा सभी की आँखों का तारा होता है। आँच न आने देना, हानि न होने देना। जलते मकान में से बच्चा निकलते हुए धर्मेंद्र तो झुलस गया, परंतु उसने बच्चे को आँच न आने दी। आग बबूला होना, अत्यधिक क्रोध करना, अत्यंत क्रोध करना। द्रौपदी को अपमानित होते देखकर भीम आग बबूला होने लगा। यह 2001 में पूछा गया था आपकी बोर्ड की एग्ज़ाम में। आग में घी डालना, क्रोध को और बढ़ाना। विद्यार्थी पर पुलिस द्वारा गोली चलाए जाने की ध्वनि ने आग में घी डालने का काम किया।
आग में कूदना, संकट में जानबूझकर जाना या मुसीबत में मुसीबत मोल लेना भी बोल सकते हैं, मुसीबत मोल लेना। रानी कर्मवती की राखी पाकर हुमायूं सहायता के लिए तैयार हुआ तो हिंदू बेग ने उसे आग में कूदना बताया। आस्तीन का सांप, कपटी मित्र, कपटी मित्र होना। कर्मचंद ने यतीन्द्र को फैक्ट्री में नौकरी दिलवाई और उसने फैक्ट्री पर ही कब्जा कर लिया और कर्मचंद को झूठे मुकदमे में जेल भिजवा दिया तो पता चला कि वह तो आस्तीन का सांप था। इधर उधर की हाँकना, व्यर्थ की गप्पे मारना या व्यर्थ बातें करना। हमारे विद्यालय का चिकित्सा अधिकारी अपने औषधालय में बैठने की बजाय कैफ़े में बैठा इधर उधर की हाँकता रहता है। ईंट का जवाब पत्थर से देना, शत्रु को करारा उत्तर देना। महाराज कुंवर सिंह ने अंग्रेज़ों की ईंट का जवाब पत्थर से देकर खोया राज्य प्राप्त किया था। ईद का चाँद बहुत दिनों बाद दिखाई देना। चुनाव जीतने के बाद हमारे नेता ईद का चाँद बन जाते हैं। ईंट से ईंट बजाना, नष्ट कर देना। बम कांड के बाद पुलिस ने आतंकवादियों के सभी ठिकानों की ईंट से ईंट बजा दी। उन्नीस बीस का अंतर, बहुत कम अंतर होना। चुनाव के परिणाम में दोनों उम्मीदवारों के मतों में उन्नीस बीस का अंतर दिखाई दिया, यह अंतर निकला। आगे, उल्टी गंगा बहना, नियम के विपरीत कार्य करना। अध्यापक ने दृढ़तापूर्वक घोषणा की कि वे उद्दंड छात्र से क्षमा मांगकर उल्टी गंगा नहीं बहाएँगे। उंगली पर नचाना, पूर्णतया वश में करना। कई पत्नियाँ अपने पतियों को उंगली पर नचाती हैं। उंगली उठाना, दोष लगाना। उस जैसे ईमानदार नेता पर कोई भी उंगली नहीं उठा सकता। उड़ती चिड़िया पहचानना, बहुत अनुभवी होना। पुलिस अधिकारियों ने चोर की आँखों में देखकर कहा कि वे वह तो उड़ती चिड़िया पहचान लेते हैं। एड़ी चोटी का जोर लगाना, बहुत प्रयत्न करना, बहुत मेहनत करना। परीक्षा में प्रथम आने के लिए दीपेंद्र ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया।
एक न चलना, प्रयत्न निष्फल रहना। हड़ताली कर्मचारियों को समझा, समझाने कई नेता बारी बारी से गए, परंतु उनकी एक न चली। ये भी 2002 में पूछा गया था। एक ही थाली, एक ही थैली के चट्टे बट्टे, सभी एक जैसे होना, सभी एक जैसे होना। हमारे क्षेत्र वालों ने तीन चुनावों में बदल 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 कर विधायक चुने, परंतु सभी एक ही थैली के चट्टे बट्टे निकले। यहाँ पर एक थैली या एक थाली भी वो लिख सकते हैं कि एक थाली के चट्टे बट्टे। ठीक है, कमर कसना, तैयार रहना, दृढ़ निश्चय कर लेना। विश्व कप जीतने के लिए भारतीय खिलाड़ियों ने अभी से कमर कस ली है। आगे, कमर टूटना, बहुत बहुत निराश हो जाना। पुत्र की हत्या के बाद तो सेठ महेंद्र नाथ की कमर ही टूट गई। आगे, कठपुतली बनना, दूसरों के संकेत पर चलना। आज की शिक्षित नारी को घर में पुरुष कठपुतली बनाकर नहीं रख सकते। कान पर जूं न रेंगना, कोई प्रभाव न होना। विज्ञान के अध्यापक नूतन को बार बार समझाते रहे, परंतु उनके कान पर जूं तक न रेंगी। कान कतरना, बढ़ चढ़कर कार्य करने के योग्य होना, अधिक अपनी खुद की पढ़ाई करना। सोहराव है तो अभी जूनियर खिलाड़ी, परंतु वह बड़ों बड़ों के कान कतरता है। कान खड़े होना, सचेत हो जाना। चोरों के गाँव के आसपास छिपे होने की खबर सुनकर पुलिस के कान खड़े हो गए। ये 2008 में पूछा गया था। कान भरना, चुगली करना या फिर इधर उधर की बातें बताना। रूबीना की भाभी आए दिन उसके भैया के कान भरकर उसे डांट डलवाती है या डांट लगवाती है। ये भी 2007 में पूछा गया था। कफन बांधकर चलना, मरने के लिए तैयार होना या मरने से न डरना। आज़ादी के परवाने अंग्रेज़ों के विरुद्ध संघर्ष में सिर पर कफन बांधकर चलते हैं। कीचड़ उछालना, अपमान करना या अपमानित करना। संसद में विभिन्न दलों के लोग एक दूसरे पर कीचड़ उछालते हैं। यह भी आपको पूछा गया था।
कलई खुलना, भेद प्रकट हो जाना। गोपियों ने उद्धव से कहा कि योग साधना की बात करते ही उसकी सारी कलाई, उसकी सारी कलई खुल गई। ये भी पूछा गया था 2005 में कि कलई खुलना अर्थात भेद प्रकट हो जाना। काल के गाल में जाना, मर जाना। काल के गाल में जाना अर्थात मर जाना, अमर हो जाना। असम की बाढ़ में अनेक लोग काल के गाल में चले गए। ये भी 2002 में पूछा गया था। कंचन बरसना, समृद्धि होना। तुलसीदास ने कहा है कि जिस घर में आपको देखकर कोई प्रेम से व्यवहार नहीं करता, वहाँ नहीं जाना चाहिए, भले ही वहाँ कंचन बरसता हो। काम आना, युद्ध में मारे जाना। सन अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में भारत माता के हजारों सपूत काम आए। खून खौलना, जोश जोश आना। अपने पुत्र मेघनाथ की मृत्यु का समाचार सुनते ही रावण का खून खौलने लगा। खून का घूंट पीकर रह जाना, क्रोध को दबाना। हफ्ता लेने आए गुंडे का व्यवहार देखकर दुकानदार खून का घूंट पीकर रह गए। खटाई में पड़ना, कुछ भी निर्णय स्थगित रहना। नहर निर्माण का काम दो राज्यों के परस्पर विवाद के कारण खटाई में पड़ गया। खाक छानना, व्यर्थ घूमना। आजकल के लाखों युवक, आजकल के लाखों युवक कोई काम धंधा न करके गलियों में खाक छानने, छानते फिरते हैं। खाक में मिलना, पूरी तरह नष्ट हो जाना। हमारे सैनिक ने दुश्मन की कई चौकियों को खाक में मिला दिया। खून का प्यासा होना, जान लेने का इच्छुक। अपने मित्र से व्यापार में धोखा खाने के कारण अमरनाथ उसके खून का प्यासा हो गया। गागर में सागर भरना, कम शब्दों में अधिक कहना। गागर में सागर भरना, कम शब्दों में अधिक कहना। विद्वानों का मत है कि बिहारी के दोहे में गागर में सागर भर पड़ा है। गड़े मुर्दे उखाड़ना अर्थात अतीत की बातों को छेड़ना, बीती हुई बातें कहना। सरपंच ने स्पष्ट कहा कि गांव के विकास के लिए अब गड़े मुर्दे उखाड़ना बंद होना चाहिए। आगे गले का हार, बहुत प्यारा होना। मेधावी छात्र अध्यापकों के गले का हार होते हैं। ये 2010 में पूछा गया था।
गिरगिट की तरह रंग बदलना, सिद्धांत न होना, हमेशा बात से मुकर जाना। आजकल के नेता हर चुनाव के समय गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं। गुदड़ी का लाल, सामान्य जगह पर गुणी व्यक्ति का होना। गुदड़ी का लाल अर्थात सामान्य जगह पर गुणी व्यक्तियों का होना। भारत के भूतपूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री को गुदड़ी का लाल कहा जाता है। आगे गाल बजाना, डींगे मारना या बहुत ज़्यादा फेंकना। विधि चंद्र प्रत्येक नए अध्यापक के सामने गाल बजाना शुरू कर देते हैं। गुड़ गोबर करना, काम बिगाड़ देना। हमारी गली के निर्माण के लिए सरकारी घोषणा होने की ही वाली थी कि चुनाव आयोग ने पाबंदी लगाकर सारा गुड़ गोबर कर दिया। घड़ों पानी पड़ना, अति लज्जित होना। जब रमेश के पिता ने अपनी जेब से उसे रुपए चुराता पकड़ लिया तो उस उस पर घड़ों पानी पड़ गया। घर में गंगा बहाना, सुविधा अत्यंत पास होना। दीपक को गणित के लिए कहीं बाहर से ट्यूशन लेने की क्या आवश्यकता है, उसकी बहन गणित में एम एम एस सी कर आई है तो अब उसके घर में ही गंगा बह रही है। घाव पर नमक छिड़कना, किसी दुखी को और दुखी बनाना। मीना की अकाल मृत्यु के बाद उसके पिता वैसे ही शोकग्रस्त थे, अब लोग उसके विषय में बुरी बुरी बातें करके घाव पर नमक छिड़क रहे हैं। घाट घाट का पानी पीना, बहुत अनुभवी होना। सुप्रीत से वाद विवाद में पार पाना कठिन है क्योंकि उसने तो घाट घाट का पानी पिया है। घी के दिए जलाना, बहुत खुशी मनाना। श्री राम के वन से लौटने पर अयोध्या के निवासियों ने घी के दीपक जलाए। घुटने टेकना, हार मानना। सुरक्षा नेताओं की कड़ी कार्यवाही को देखकर आतंकवादियों ने घुटने टेक लिए। यह आपका 2002 में भी पूछा गया था और 2003 में भी पूछा गया है।
घोड़े बेचकर सोना, गहरी नींद में सोना या बेफिक्र होकर सोना। फसल घर आ जाने पर किसान घोड़े बेचकर सो रहे हैं। चिराग तले अंधेरा, महत्वपूर्ण स्थान के निकट अज्ञान का पनपना। थानेदार के घर में चोरी की बात सुनकर सभी कहने लगे कि यह तो चिराग तले अंधेरा है। चादर के बाहर पैर पसारना। आंसर है आम आदमी से बढ़कर खर्च करना। पिताजी ने सेवानिवृत्त होने होते ही घर के सदस्यों से कहा कि अब चादर से बाहर पैर न पसारें। चार चाँद लगना। यहाँ पर कहा कि चादर से बाहर पैर न पसारना मतलब जितनी हमारे पास आमदनी, जितनी हमारी कमाई है, उतने में ही हमें पूरा करना होता है। चार चाँद लगना, सम्मान बढ़ाना। चार स्वर्ण पदक जीतने वाले हमारे खिलाड़ियों ने देश को चार चाँद लगा दिए हैं। चुल्लू भर पानी में डूब मरना, शर्म महसूस करना या लज्जित होना। पहले ही दौर में टीम बाहर हो गई तो कोच ने खिलाड़ियों से कहा कि वे चुल्लू भर पानी में डूब मरें। चूड़ियाँ पहनना, कायरता दिखाना। गाँव की स्त्रियों ने युवकों से कहा कि वे चूड़ियाँ पहनकर घर में बैठें और अपने हथियार उन्हें दे दें ताकि वे डाकुओं से मुकाबला कर सकें। चिकना घड़ा, बेअसर व्यक्ति जिस पर कोई असर न होना। सोहन को देशभक्ति क्या समझा रहे हो, वह तो चिकना घड़ा है। चाँद पर थूकना, किसी बड़े पर दोष लगाना। महात्मा ब्रजेंद्र की निंदा करना चाँद पर थूकना है। छठी का दूध याद आना, संकट का अनुभव होना या मुसीबत में पड़ जाना। कारगिल में भारतीय सुरक्षा नेताओं ने शत्रु पक्ष को छठी का दूध याद दिला दिया। छक्के छुड़ाना, पूरी तरह बुरी तरह पराजित करना। महाराणा प्रताप ने मुगलों के कई युद्धों में छक्के छुड़ा दिए थे। छाती पर मूंग दलना, जानबूझ कर दुख देना। मोहल्ले वालों ने गुंडों को निकालकर चैन की सांस भी नहीं ली थी कि वह स्थानीय नेता के घर में संरक्षण पाकर लोगों की छाती पर मूंग दल रहा है। छाती पर सांप लौटना, ईर्ष्या होना।
पड़ोसी के पास नई कार आते ही कई पड़ोसियों की छाती पर सांप लौटने लगा। छुपा रुस्तम, साधारण परंतु गुणी व्यक्ति। ऑस्ट्रेलिया का गोलची टीम में अचानक आया था, परंतु कई गोल रोककर उसने सिद्ध कर दिया कि वह छुपा रुस्तम है। जान पर खेलना, जोखिम भरा कार्य करना। स्वतंत्रता दिलाने के लिए अनेक देशभक्ति जान पर खेल गए। जान के लाले पड़ना, संकट में आ जाना। बाढ़ के बढ़ते पानी से क्षेत्र के कई गाँवों में जान के लाले पड़ गए। जूतियाँ चटकाना, इधर उधर बेकार घूमना। आज के कई शिक्षित युवक अपना कोई काम करने की बजाय जूतियाँ चटा चटकाते फिरते हैं। जहर का घूंट पीना, झूठा आरोप सहना। सेठ जी द्वारा अपने नौकर पर चोरी का झूठा इल्ज़ाम लगाने पर बेचारा नौकर जहर का घूंट पीकर रह गया। यह भी 2011 में पूछा गया था। टस से मस न होना, थोड़ा भी विचलित न होना। डॉक्टर इतना लालची निकला कि मरते बच्चे को देखकर भी अपनी फीस को लेकर अड़ा रहा और लोगों की प्रार्थना पर टस से मस न हुआ। टका सा जवाब देना, इनकार कर देना, मना कर देना। जब मैंने महेश से अंग्रेजी की पुस्तक मांगी तो उसने टका सा जवाब दे दिया। ये भी 2014 में पूछा गया था। टांग अड़ाना, रुकावट टलना। जैसे ही गाँव की गलियों को चौड़ा करने का कार्य आरंभ हुआ, वैसे ही कई लोग अपनी कब्जे को लेकर टांग अड़ाने लगे। ये भी 2012 में पूछा गया था। टेढ़ी खीर, कठिन काम। हिमालय की चोटियों पर चढ़ना अब लड़कियों के लिए भी टेढ़ी खीर नहीं रह गया। ठोकरें खाना, कष्ट उठाना, मुसीबत उठाना। अध्यापक प्राय कहते हैं कि समय का सदुपयोग करो, अन्यथा ठोकरें खानी पड़ेगी। डंका बजाना, प्रभाव होना। महाराजा रणजीत सिंह का पूरे उत्तर भारत में डंका बजता था। डींगे मारना, झूठी प्रशंसा करना या आप प्रशंसा करना। राकेश की बातों पर मत जाना, वह तो सदा डींगे मारता रहता है। डूब मरना, लज्जित होना। बोर्ड की परीक्षा में तीसरी श्रेणी में उत्तीर्ण होना तो डूब मरने वाली बात है।
तलवे चाटना, खुशामद करना। सिंहपुर का राजा बनने के लिए राजकुमार अंग्रेजों के तलवे चाटता रहा। तांता लगना, भारी भीड़ हो जाना। आजकल एक पद का विज्ञापन देखते ही उम्मीदवारों का तांता लग जाता है। तिल का ताड़ बनना, बात को बहुत बढ़ा चढ़ाकर बताना। घरों में तिल का ताड़ बन, बनाने से ही प्राय झगड़े होते हैं। तूती बोलना, अत्यंत प्रभाव होना। एक समय था जब भारत में शेरशाह सूरी की तूती बोलती थी। थाली का बैंगन, अस्थिर व्यक्ति। आज के छोटे दल थाली का बैंगन है, क्योंकि वे जिधर मंत्री पद देखते हैं उधर ही भाग लेते हैं। थाली का बैंगन अर्थात अस्थिर व्यक्ति, एक जगह न टिक पाना। दर दर भटकना, जगह जगह प्रयास करना। आज के बेरोजगार युवक नौकरी के लिए दर दर भटकते हैं। दल रह, दंग रह जाना, आश्चर्यचकित रह जाना। नन्हे जादूगर के कारनामे देखकर सभी दर्शक दंग रह गए। दम घुटना, सांस लेना सांस लेना कठिन होना। बस में इतनी भीड़ थी कि मेरा तो दम घुटने लगा था। दाईं से पेट छिपाना, जानने वाले से ही भेद छिपाना। थानेदार ने कड़क कह दिया कि दाईं से क्या पेट छिपाते हो, मैं जानता हूँ कि चोरी किसने की है। दांत खट्टे करना, बुरी तरह हारना। उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में भारतीय सैनिकों ने पाकिस्तान के दांत खट्टे कर दिए थे। दाल में काला होना, संदेह होना, शक होना। कई दिनों से शंभूनाथ की पुत्रवधू बाहर दिखाई नहीं देती, अवश्य ही दाल में कुछ काला है। दांत तोड़ना, बुरी तरह पीटना। रघुराज ने बेअंत से कहा कि उसकी बहन के बारे से बारे में किसी ऐसी भाषा का प्रयोग किया तो उसके दांत तोड़ देगा। दाग लगाना, कलंक लगाना। छोटे से देश से श्रृंखला हमारे हार कर हमारे खिलाड़ियों ने अपने देश पर दाग लगा दिया। दिन दुगनी रात चौगुनी उन्नति करना, तेज़ी से या तेज गति से उन्नति करना या तेज गति से विकास की ओर बढ़ना। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत ने दिन दुगनी रात चौगुनी उन्नति कराई करनी प्रारंभ कर दी। दो टूक जवाब देना, साफ मुकर जाना। जब मैंने मुकेश से पाँच पचास रुपये उधार मांगे तो उसने दो टूक जवाब दे दिया। दोनों हाथों में लड्डू होना, बहुत लाभ होना। एक तो उसने पढ़ी लिखी बीबी मिल गई, दूसरी उसकी सरकारी नौकरी लग गई, उसके तो दोनों हाथों में लड्डू है। ये 2008 और 2007 दोनों में बोर्ड की एग्ज़ाम में पूछा गया था। दौड़ धूप करना, कठिन परिश्रम करना। दो वर्ष की दौड़ धूप के बाद भी मेरे एम ए एम एड भाई को कोई नौकरी न मिली। धज्जियाँ उड़ाना, दुर्गति बनाना। महेंद्र सिंह धोनी ने इंग्लैंड की गेंदबाजी की धज्जियाँ उड़ा दी। नमक मिर्च लगाना, बातों को बढ़ा चढ़ाकर कहना। प्राय घरों में झगड़ा तब होता है जब कोई सदस्य किसी घटना को नमक मिर्च लगाकर प्रस्तुत करता है। नाक काटना, सम्मान खंडित होना। कृपालु कृपालु की बहन ने घर से भागकर अपने खानदान की नाक कटवा दी। नाक में दम करना, तंग रहना या तंग करना। चौक पर भिखारियों की बढ़ती फौज ने नाक में दम कर दिया। नाको चने चबवाना, खूब तंग करना। महाराज पृथ्वीराज चौहान ने शत्रु को नाके चने चबवा दिए। 2006 में पूछा गया था ये। नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना। पुलिस आते देखकर डाकू नौ दो ग्यारह हो गए। नाक पर मक्खी न बैठना, अपने विरुद्ध कोई बात न सुनना। वृंदा को अपने साथ नहीं मिलाया जा सकता क्योंकि वह तो नाक पर मक्खी नहीं बैठने देती। ये 2005 में पूछा गया था। पराई आग में कूदना, दूसरों के संकट में स्वयं संकटग्रस्त हो जाना। आजकल ऐसे सूरवीर बहुत कम देखने को मिलते हैं जो पराई आग में कूद जाएँ। पापड़ बेलना, कष्टपूर्ण जीवन जीना। इस नौकरी तक आते आते देवांग ने कई तरह के पापड़ बेल लिए। नाक रगड़ना, मिन्नतें करना। चोर कई घटे घंटे नाक रगड़ता रहा, परंतु गाँव वालों ने उसे पुलिस के हवाले करके ही दम लिया। नाक रख लेना, इज्जत रख लेना। अंतर्विद्यालयी भाषण प्रतियोगिता में संगीत ने स्वर्ण पदक संगीता ने स्वर्ण पदक पाकर अपने माता पिता एवं विद्यालय की नाक रख ली। ये 2011 में पूछा गया था। नानी याद दिलाना या नानी याद आना तो होश ठिकाने आना। सारा वर्ष घूमते रहने वाले विद्यार्थियों को परीक्षा में नानी याद आती है। पाँचों उंगलियाँ घी में होना, खूब लाभ होना। चुनाव के दिनों में कार्यकर्ताओं की पाँचों उंगलियाँ घी में होती हैं। पेट में चूहे दौड़ना, बहुत भूख लगना। भूस्खलन के कारण यातायात चौदह घंटे अवरुद्ध रहा तो सभी यात्रियों के पेट में चूहे दौड़ने लगे। पगड़ी उछालना, इज्जत उतारना। इतना घटित अपराध करके दमन ने अपने पिता की अपने पिता की पगड़ी उछाली है। फलना फूलना, समृद्ध होना। कठिन परिश्रम से ही व्यापार फलता फूलता है। ये 2006 में पूछा गया था। फूला न समाना, बहुत प्रसन्न होना। चुनाव जीत जाने पर नेताजी का परिवार फूला न समाया। ये भी 2006 में पूछा गया था। बहती गंगा में हाथ धोना, अवसर का लाभ लेना। पिताजी कहा करते थे कर, कहते हैं कि जब तक वे उच्च पद पर कार्यरत हैं, सभी संबंधी बहती गंगा में हाथ धो ले। भीगी बिल्ली बनना, भय से दबे रहना या डर से छुप जाना। सीमा सारा सीमा सारा दिन उछल कूद करती रहती है, परंतु पिता के आने पर भीगी बिल्ली बनकर बैठ जाती है। मन मसोच कर रह जाना, निराश होकर बैठ जाना। इतने कम अंक आकर पाकर पुनीत मन मसोच कर रह गया। यह 2002 और 2004 में पूछा गया था। मुट्ठी गर्म करना, घुस देना। आजकल कई कार्यालयों में तभी काम होता है जब अधिकारियों को मुट्ठी गर्म की जाए। ये भी 2009 में पूछा गया था। मिट्टी का माधो, निरा मूर्ख, पूरा मूर्ख। योगेश को समझाना व्यर्थ है क्योंकि वह तो मिट्टी का माधो है। ये भी 2005 में पूछा गया था। रफू चक्कर हो जाना, भाग जाना। चोर महिला का पर्स छीनकर रफू चक्कर हो गया। रंग में भंग करना, खुशी में विघ्न आना। संगीत समागम पूरे चरम पर था कि अचानक आई वर्षा व आंधी ने रंग में भंग कर डाला। ये भी 2005 में पूछा गया था। रंगा सियार, धोखेबाज होना। आज के महात्माओं पर तुरंत विश्वास नहीं करना चाहिए क्योंकि उनमें से अधिकतर रंगे सियार होते हैं। रोंगटे खड़े हो जाना, डर जाना या भय जाना या भय लगना। अचानक बाघ को सामने पाकर शिकारी के रोंगटे खड़े हो गए। लोहा देना, मुकाबला करना, सामना करना। हमारी सुरक्षा नेताओं ने हमारी सुरक्षा नेताओं ने लोहा लेना सरल नहीं। आगे देखेंगे। विष उगलना, कठोर वचन बोलना। पाकिस्तान के कट्टरपंथी भारत के विरुद्ध विष उगलते हैं। श्री गणेश होना, प्रारंभ होना या शुरुआत होना। सरस्वती का दिन देखकर मैंने अपनी अगली कक्षा की पढ़ाई का पढ़ाई का श्री गणेश कर दिया। ये 2015 में पूछा गया था। सांप को दूध पिलाना, शत्रु को संरक्षण देना। व्यापार में सब कुछ लुटने के बाद ही सुबोध प्रसाद को पता चला कि वह अपने मैनेजर के रूप में सांप को दूध पिला रहा था।
सिर मुंडाते ही ओले पड़ना, कार्य प्रारंभ होते ही संकट आना। कार्य प्रारंभ होते ही संकट आना। जैसे ही मेरे भाई ने डीजे का काम प्रारंभ किया, वैसे ही सरकार ने इस पर रोक लगा दी। मानो सिर मुंडराते मुंडाते ही ओले पड़ गए। सिर उठाना, विद्रोह करना या विरोध करना। अब भी जम्मू व कश्मीर में कई उग्रवादी संकट सिर उठा रहे हैं, संगठन सिर उठा रहे हैं। सिर नीचे होना, शर्मिंदा होना या फिर लज्जित होना। सौरभ ने चोरी करके अपने माता पिता का सिर नीचा कर दिया। ये 2008 में पूछा गया था। हवा से बातें करना, तेज भागना या तेज दौड़ना। महाराणा प्रताप का घोड़ा चेतक हवा से बातें करता था। हवाई किले बनाना, बड़ी बड़ी कल्पनाएँ करना। परिश्रम से सफलता प्राप्त होने होते ही न कि हवाई किले बनाने से। हाथ मलना, पश्चाताप करना। समय का दुरुपयोग, समय का सदुपयोग न करके वा करने वाले बाद में हाथ मलते रहते हैं। हाथ फैलाना, हाथ फैलाना अर्थात मांगना। समर्थन, समर्थक लोग किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते। हाथ पैर मारना, कोशिश करना। आजकल सरकारी नौकरी पाने के लिए बहुत हाथ पैर मारने पड़ते हैं। ये 2009 में पूछा गया था। हाथ पर हाथ धरकर बैठना, कुछ न कहना या कुछ न करना। यूँ हाथ पर हाथ धरकर बैठे रहोगे तो कभी किसी योग्य न बन सकोगे। हथेली पर सरसों जमाना, थोड़े समय में कठिन काम कर देना। व्यवसाय पनपने में समय लगता है क्योंकि अभी हथेली पर सरसों नहीं जमती। हुक्का पानी बंद करना, समुदाय से बहिष्कृत कर देना। अपराधी स्वभाव के कारण गजाधर सिंह का पूरे गाँव ने हुक्का पानी बंद कर दिया। होश उड़ जाना, घबरा जाना। सांप को बिस्तर पर देखते ही मेरे तो होश उड़ गए। हवा लगना, बुरा प्रभाव पड़ना। कॉलेज में या कॉलेज में पहुँचते ही कई बच्चों को हवा लग जाती है। हवा का रुख पहचानना, परिस्थिति समझना। नेता लोग हवा का रुख पहचान कर तुरंत दल बदल देते हैं। हवा हवा हो जाना, भाग जाना। अध्यापक तो देखते ही बाहर के शरारती लड़के क्रीड़ा क्षेत्र से बाहर हो गए। हाथ को हाथ न दिखाई देना, गहरा अंधकार होना। एक तो अमावस्या की रात और दूसरे बिजली उड़ जाने से हाथ को हाथ दिखाई न देता था। हाथ साफ कर जाना, चुरा लेना या साफ कर जाना। कई स्वार्थी अधिकारी भूकंप भूकंप राहत कोष पर ही हाथ साफ करने से बाज न आते हैं। अब मैं क्या करूँगी, इतने सारे मैंने आपको मुहावरे सिखाए, बहुत सारे मुहावरे, आपको ये सब मुहावरे एक बार पढ़ लेना है, याद कर लेना है। अब मैं कुछ आपसे अभ्यास करवाऊँगी, यानी कि मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगी और वो प्रश्न को आप रफ बुक में लिखो या फेयर बुक में लिखो, या आपकी प्रैक्टिस के लिए मैं थोड़े से आपको मुहावरे देना चाहती हूँ। उस मुहावरे का अर्थ आप अपने मन से ही लिखना, जिससे आपको पता चलेगा कि आप कितना कर सकते हो अपने मन से। अगर मैं इसका भी उत्तर आपको बता दूंगी तो आपको समझ में नहीं आएगा, आप तो जैसा लिखा हुआ है वैसा आप देखकर रट लोगे। लेकिन मैं कुछ आपको कुछ क्वेश्चन दे रही हूँ, उन क्वेश्चन को आप अपने आप लिख कर और अपने आप चाहे रफ बुक में लिख लो, चाहे फेयर बुक में लिख लो, चाहे याद कर लो, ठीक है, जैसे भी आपको सही लगे वैसे आप इसका अर्थ लिखो और अर्थ बनाओ, वाक्य में प्रयोग करो, जिससे आपको आसानी रहेगी, आप सीख लोगे, अपने मन से आप थोड़ी प्रैक्टिस करोगे तो आपको अच्छा लगेगा। तो मैं आपको कुछ क्वेश्चन दे रही हूँ, थोड़ा क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, ये आपको आपके मन से ही लिखना है, मैं आपको क्वेश्चन सिर्फ लिखवा रही हूँ, ये आपको आपके मन से इसका आंसर लिखना है। तो परीक्षा में पूछे गए कुछ अन्य मुहावरे, ये जो मैं मुहावरे आपको दूंगी वो सब एग्ज़ाम में पूछे गए हैं, ठीक है, इसीलिए आप अपने मन से इसको लिखना, जो नहीं आता वही आप देखना, जो आता हो उसे अपने मन से लिखो। तो पहला इसमें क्वेश्चन है, निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ लिखिए और वाक्य में प्रयोग कीजिए। इसका अर्थ भी लिखना है और वाक्य में प्रयोग भी करना है। तो पहला है मन बनाना, दूसरा अपना सा मुंह लेकर रह जाना, तीसरा दूर के ढोल सुहावने लागे, चौथा कलई खुलना, पांचवा हाथ पैर मारना, छठा चेहरा उतरना, सातवां नाक रख लेना, आठवां मुंह में पानी भर आना, नौवां सिक्का जमाना, दसवां कान का कच्चा। ये सबका अर्थ और वाक्य में प्रयोग भी करना है। नेक्स्ट देखेंगे two number, question number two, निम्नलिखित मुहावरों की सहायता से वाक्य बनाइए। अब इसका अर्थ नहीं लिखना आपकी, खाली इसको वाक्य में प्रयोग करना है, ठीक है। तो पहला इसमें आँच न आने देना, दूसरा आग में घी डालना, तीसरा ईंट का जवाब पत्थर से देना, चौथा ईंट का चा ईद का चांद होना, पांचवा एक ही थैली के चट्टे बट्टे या एक ही थाली के भी चट्टे बट्टे लिख सकते हो आप, छठा कान पर जू न रेंगना, सातवां खून का घूंट पीकर रह जाना, आठवां घड़ों पानी पड़ना, नौवां चिराग तले अंधेरा, दसवां टस से मस ना होना, ग्यारहवां तिल का ताड़ बनाना, बारहवां दांत खट्टे करना, तेरहवां नाक में दम करना, चौदहवां नानी याद आना और पंद्रहवां भीगी बिल्ली बनना। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री, उपर्युक्त मुहावरों के प्रयोग से रिक्त स्थान पूरे कीजिए। अब है ना आपको क्या करना है कि जो आ, खाली जगह दी है, जो फिलिंग द ब्लैंक्स दी है, उसके अंदर कौन सा मुहावरा फिट बैठता है, कौन सा मुहावरा सही बैठता है, वो आपको यहाँ पर लिखना है। तो इसमें पहला है, विभीषण की सीख भरी बातें सुनकर अहंकारी रावण क्या हो गया, वो आपको यहाँ लिखना है। सेकंड, ठग पुलिस की आंखों में खाली जगह भाग गया। थर्ड, पुत्र के I S I A S परीक्षा में सफल होने पर पिता फूले क्या नहीं किया, हाँ आ गया होगा आप लोगों को। आगे फोर नंबर, सुमन ने परीक्षा में प्रथम आने के लिए आकाश, दूसरा क्या आएगा पता है आपको, लिखो। आगे फिफ्थ नंबर, दूसरों की समृद्धि को देखकर दुष्ट लोगों की छाती पर क्या होता है आपको पता है, ठीक है। तो ये सब आपका अभ्यास है, ये आपको प्रैक्टिस करनी है, ये जो मैंने दिए हैं आपको। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। अस्तु, धन्यवाद।